हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग KC Sinha class 12 exercise 19.10 का क्वेश्चन नंबर 9 नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखिए ये गिवन दिया हुआ है integration of x into sine two x into cos two x d x, ये दिया हुआ है। तो चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन। तो देखिए यहाँ पे जो हुआ इनको हम कैसे सॉल्व करते हैं, ये देखिए वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दिए यानी कि और ये यानी वन बाई टू से इनको डिवाइड कर दिए और ये अंदर में जो है वह टू से जो है वह इनको मल्टीप्लाई कर दिए, two sine two x into cos two x d x ये कर दिए हैं। तो अब देखिए यहाँ पे आपको ये फॉर्मूला मालूम होगा, two sine A into cos, two sine A into cos A का फॉर्मूला क्या होता है, तो इनका फॉर्मूला होता है sine two A, sine two A ये फॉर्मूला होता है। तो ये फॉर्मूला यहाँ पे जो है वह हम यूज करते हैं। तो देखिए यहाँ पे one by two integration of x, देखिए two sine x into cos x, तो साइन टू एक्स का फॉर्मूला होता है साइन टू और ये एक्स के स्थान पर ये टू एक्स और ये डी एक्स है तो ये डी एक्स। तो अब देखिए ये वन बाई टू आई यानी कि x sine four x d x हो जाएगा। तो अब देखिए इनको फर्स्ट इनको सेकेंड मान के इंटीग्रेशन कर देंगे, ये वन बाई टू। अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट को बाहर कर दिए, सेकंड का जो है वह इंटीग्रेशन करते हैं। तो साइन का इंटीग्रेशन क्या होता है, कोस यानी कि माइनस कोस होता है, तो माइनस कोस फोर एक्स बटे फोर और ये माइनस इंटीग्रेशन और फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन वन, सेकेंड का इंटीग्रेशन तो ये करेंगे तो माइनस कोस फोर एक्स बटे फोर और ये डी एक्स। ये देखिए हम डायरेक्ट ही कर दिए हैं। तो ये देखिए one by four, one by two minus x by four ये कोस फोर एक्स माइनस। अब देखिए ये कोस का इंटर माइनस माइनस ये प्लस दे दीजिए, कोस का तो साइन होता है, तो ये साइन फोर एक्स बाई ये फोर इंटू ये फोर और ये जो है वह प्लस सी। अब देखिए जो होगा वह हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये देखिए वो one by two, one by two और ये minus x by four cos four x और ये प्लस ये साइन फोर एक्स बाई ये सिक्सटीन और ये प्लस सी। देखिए यहाँ पे दिख, अब दिख रहा होगा तो ये जो है वह इसका हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अब देखिए इनका टेन नंबर क्वेश्चन, टेन नंबर में जो है वह गिवन जो दिया हुआ है उनको हम पहले लिख देते हैं। तो ये दिया हुआ है x into Cos x into cos two x d x, ये क्वेश्चन जो है वह दिया हुआ है। तो चलिए इनको हम क्या करते हैं तो सॉल्व करते हैं। तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो इसमें जो है वह कुछ फॉर्मूला लगेगा, तो वह फॉर्मूला आपको हम यानी कि पिछले वीडियो में लिखाए थे, वह क्या फॉर्मूला होता है। तो चलिए देखिए यहाँ पे यानी सॉल्यूशन, ये जो है वह वन बाई टू से इनको मल्टीप्लाई, और ये देखिए x into two cos x into cos two x d x, ये देखिए ये आपको फॉर्मूला लिखाए थे, यानी कि ये two cos A into cos B का फॉर्मूला जो होता है वो होता है cos A minus B plus cos A plus B, ये फॉर्मूला होता है। Two cos A into cos B का फॉर्मूला होता है, cos A minus B plus cos A plus B, ये फॉर्मूला होता है। तो यही फॉर्मूला पर इनको सॉल्व करेंगे तो ये one by two integration of x into ये देखिए कोस ए माइनस बी, तो ये कोस ए एक स्थान पर एक्स माइनस बी और ये plus cos A plus B x plus two x और ये ब्रैकेट बंद और ये डी एक्स, ये इतना हो गया। अब देखिए इनको जो है वो हम क्या करते हैं तो मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये one by two x into और ये देखिए ये जो है वह कोस, देखिए एक्स में टू एक्स घटेगा तो minus x, cos minus x आप लोग बहुत ही अच्छा तरीका से जानते हैं, कोस माइनस थीटा जो है वह कोस थीटा के इक्वल हो जाता है, तो इसीलिए ये कोस एक्स हो गया और ये प्लस दो एक तीन एक्स और ये डी एक्स हो गया, ये हो गया। अब देखिए इनको जो है हम क्या करते हैं तो मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो one by two x into cos x d x plus ये वन बाई टू और ये हमारा होगा x into cos three x d x, ये हो जाएगा। तो अब देखिए ये वन बाई टू क्या करते हैं, एक्स को बाहर यानी कि फर्स्ट का यानी कि फर्स्ट इनको मानेंगे, सेकेंड इनको मानेंगे। देखिए आईलेट हिसाब से I L A T E, ILATE हिसाब से पहले अलजेब्रा आता है तब फिर त्रिकोणमिति आता है, तो फर्स्ट को बाहर कर देंगे यानी कि और सेकेंड का integration, तो ये साइन एक्स हो जाएगा डी एक्स प्लस, अब देखिए यानी माइनस में होता है, माइनस दे दीजिए, ये d by d x, x का differentiation integration of cos x ये डी एक्स, ये इतना हो गया। तो अब देखिए प्लस ये वन बाई टू, अब देखिए यहाँ पे हम डायरेक्ट करने वाले हैं, एक्स को फर्स्ट को बाहर सेकंड का integration, कोस का कितना होता है साइन होता है, तो ये साइन थ्री एक्स बाई ये थ्री हो जाएगा, माइनस integration फर्स्ट का वन यानी कि और सेकंड का integration ये sine three x by three ये डी एक्स, ये इतना हो गया। तो अब देखिए ये दिखा रहे हैं ये इतना हो गया ना। तो अब देखिए इनको जो है वो हम क्या करते हैं सॉल्व करते हैं, तो ये वन बाई टू एक्स, साइन का तो कोस होता है तो कोस एक्स माइनस, अब देखिए एक्स का तो वन यानी कोस का कितना हो जाएगा साइन हो जाएगा, तो ये साइन एक्स डी एक्स ये इतना हो गया, प्लस ये वन बाई टू ये जो है वह x by three sine three x minus, ये माइनस देखिए साइन का कितना होता है माइनस कोस होता है तो minus minus plus cos three x बटे थ्री ये हो गया। तो अब देखिए यहाँ पे क्या करते हैं हम इनका इंटीग्रेशन निकालते हैं, ये वन बाई टू इनको मल्टीप्लाई भी कर दीजिए, ये कोस एक्स हो गया, ये देखिए कोस का कितना होता है माइनस साइन, तो माइनस माइनस प्लस ये वन बाई टू और ये साइन का जो है वह कोस एक्स हो जाएगा, तो ये कोस एक्स और ये देखिए ये वन बाई तीन दूनी छः एक्स और ये साइन थ्री एक्स प्लस ये one by six cos three x, cos कितना होगा तो थ्री एक्स हो जाएगा, ये इतना हो गया। तो चलिए अब जो है वह इनको हम क्या करते हैं तो सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये देखिए एक बार हम चेक कर लेते हैं कि हम जो बनाए हैं वह सही है फिर ये अभी गल, गलत भी है। तो देखिए यहाँ पे यानी कि ये फर्स्ट बार सेकेंड का इंटीग्रेशन पल माइनस ये फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन इंटू सेकेंड का इंटीग्रेशन, तो एक्स साइन का तो कोस होता है तो कोस एक्स माइनस ये वन, ये कोस एक्स का तो ये साइन एक्स होता है तो ये साइन एक्स हो गया, ये इतना हो गया। तो अब देखिए इधर चलिए, ये एक्स यानी कि कोस का इंटीग्रेशन ये साइन होता है तो साइन थ्री एक्स बटे एक्स हो गया। अब देखिए यहाँ पे ये देखिए ये तो हाँ चलिए ये ठीक है। अब यहाँ पे जो है वह क्या होता है तो देखिए ये जो है वह कोस का तो ये साइन हो गया ना। तो अब देखिए यहाँ पे हमको कुछ गड़बड़ लग रहा है, वो गड़बड़ क्या लग रहा है तो देखिए ये फर्स्ट को बाहर कर दिए तो सेकेंड हमारा फंक्शन क्या है तो सेकेंड तो कोस एक्स न है, तो यहाँ पे कोस एक्स न होगा, साइन एक्स कैसे हो जाएगा, यहाँ पे जो है वह कोस एक्स होगा। कोस एक्स का यानी कि इंटीग्रेशन करेंगे तो ये जो है वह कितना होगा तो कोस का जो है वह साइन हो जाएगा, कोस का कितना हो जाएगा तो साइन हो जाएगा, ये बल्कि साइन एक्स होगा, कितना होगा तो साइन एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है वह ये कोस एक्स नहीं बल्कि ये साइन एक्स हो जाएगा। हमको लगा कि जो है वह कुछ गड़बड़ है, ठीक है। तो अब देखिए ये इतना हो गया प्लस ये सी दे दीजिए। अब देखिए ये डायरेक्टली हम वन बाय सिक्स सभी से कॉमन ले लेते हैं, ये ये नहीं है तो ये हमारा हो जाएगा कितना थ्री एक्स साइन एक्स और ये हमारा कितना हो जाएगा थ्री कोस एक्स और ये हमारा होगा एक्स साइन थ्री एक्स और ये हमारा होगा cos three x plus c. ये जो है वह इसका हमारा फाइनल क्या होगा तो आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये टेन नंबर क्वेश्चन जो बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन के साथ। जय हिंद।